Hello everyone, आज हम POLITICAL THEORY के कुछ previous year questions और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। ऐसे क्वेश्चन जो आने वाले समय में NTA paper 2 political science में पूछ सकता है। ये क्वेश्चंस दोनों ही मीडियम में हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for all the daily political science video updates. और अगर आपको चैनल के Telegram group से जुड़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप चैनल से जुड़ सकते हैं। सारे क्वेश्चंस आप लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर अटेम्प्ट करिए और आप जो भी स्कोर गेट करते हैं कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा। ये मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। हम चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, according to whom knowledge is power. किसके अनुसार ज्ञान ही शक्ति है? A Michael Foucault, B Macpherson, C David Easton, D Carole Pateman. चार ऑप्शन आपको मेंशन है और स्टेटमेंट दिया हुआ है, आपको बताना है कि किसने कहा है कि नॉलेज is power, ज्ञान ही शक्ति है। वीडियो को पॉज किया करिए और अपने आंसर्स आप लिखा करिए, जिससे कि लास्ट में आप देख सकें कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर करेक्ट किए हैं। अब बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत फेमस स्टेटमेंट है ये। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, माइकल फुकोल्ट का ये स्टेटमेंट है, क्योंकि इनका मानना था कि जो ज्ञान होता है इससे ही स्टूडेंट्स का या फिर कोई पेशेंट है या कोई प्लेयर है उनमें अनुशासन पैदा किया जा सकता है। छात्र, मरीजों और खिलाड़ियों में अनुशासन पैदा करने का सिर्फ एकमात्र साधन है, वह है ज्ञान, नॉलेज। और इन्होंने पावर के बारे में क्या बात कही? इन्होंने कहा कि पावर कहीं सेंट्रलाइज्ड नहीं है, ये समाज में बिखरी हुई है, बिल्कुल ज्ञान की तरह। इसीलिए उन्होंने कहा है कि ज्ञान ही शक्ति है, क्योंकि शक्ति का कोई केंद्र नहीं होता और अगर व्यक्ति को शक्ति प्राप्त करना है तो उसे अपने शरीर का जो ज्ञान है वो होना ज़रूरी है। जो इनका मेन व्यू पावर के लिए था वह यह है कि पावर ना राज्य में होती है और ना किसी वर्ग में, बल्कि ये सोसाइटी में पूरी तरह से बिखरी होती है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेकेंड क्वेश्चन है, whose book is is multiculturalism bad for women. Hindi में है is multiculturalism bad for women किसकी पुस्तक है? ए आयरिस यंग की, बी ओकिन की, सी will किमलिका की या डी ग्रीन की। ये बहुत फेमस बुक है और आपने इसे पढ़ा होगा। अब आप बताइए कि ये बुक किसने लिखा है। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा?
आइरिस यंग है या ओकिन है या फिर किमलिका या ग्रीन। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी ओकिन। इनका पूरा नाम है सुसान मॉलर ओकिन। इनकी ही ये बुक है is multiculturalism bad for women. इनकी एक और बुक आप जानते होंगे जिसका बहुत फेमस है वो, उसका नाम है जस्टिस जेंडर एंड फैमिली। जो इनकी ये बुक थी is multiculturalism bad for women, ये 1999 में पब्लिश हुई थी और इस बुक में इन्होंने अनइक्वल राइट्स जो मेल एंड फीमेल को गेट हैं उसके बारे में इन्होंने लिखा है। जो समान अधिकार मेल और फीमेल को नहीं मिले हुए हैं, एक असमानता है अधिकारों को लेकर के, उसके बारे में इन्होंने इस बुक में लिखा है। एक पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में जो मेल एंड फीमेल्स का अंतर देखने को मिलता है वो इन्होंने इस बुक में मेंशन किया है, और कैसे विमेंस को फोर्स्ड किया जाता है मैरिज के लिए। ये सारी बातें विमेन रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम सोसाइटी में है इन्होंने अपनी इस बुक में मेंशन की है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन है the idea of communism is reflected in. समुदायवाद का विचार किसके चिंतन में दिखता है? A Plato, B Aristotle, C Hegel, D Barker. आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। समुदायवाद का विचार आपको बताना है कि किस थिंकर के चिंतन में दिखता है, कि उनका आइडिया समुदायवाद से रिलेटेड है, वो उसके बारे में बात किए हैं। बताइए कि कौन है, इसका आंसर क्या होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एरिस्टोटल, यानी अरस्तु जी ने समुदायवाद का विचार अपनी बुक पॉलिटिक्स में मेंशन किया था। इनकी थिंकिंग थी कि जो ह्यूमंस हैं, मानव हैं, वो सामाजिक प्राणी हैं। Man is a social animal. इनका मानना था कि जो इन्होंने अपने राज्य की क्या कल्पना की थी, राज्य में इन्होंने जो बताया था कि एक राज्य में परिवार होना चाहिए, गांव होना चाहिए, समाज, फिर स्टेट। इस तरह इन्होंने बताया था कि स्टेट का डेवलपमेंट कैसे होता है, फैमिली से, विलेज से स्टेट तक पूरा इन्होंने एक बताया था अपने थॉट में। और इन्होंने कहा था कि व्यक्ति का जो जीवन है वह राज्य में ही संभव है। और बिल्कुल समुदायवाद का भी यही विचार है कि व्यक्ति का जीवन समुदाय में सार्थक होता है। इस तरह अगर हम समुदायवाद का विचार देख लेंगे और अरस्तु जी के विचार देख लेंगे तो दोनों ही विचारों में कहीं ना कहीं समानता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फोर्थ क्वेश्चन है which thinkers are associated with ecofeminism. कौन से विचारक पारिस्थितिक नारीवाद से जुड़े हुए हैं? A Richard Cady and Peter Siva, B Mary Jenkins and Austin Dooley, C Carolina Gem and Giuseppe Tito, या D Vandana Shiva and Susan Griffin.
अब आप इसका आंसर बताइए। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में अवेलेबल है, ये पूछा जा चुका है और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इस पर क्वेश्चन आ भी सकता है। एक दो क्वेश्चन तो इको फेमिनिज्म पर बनते ही हैं एग्जाम में। तो आप बताइए कि कौन से विचारक हैं जो इको फेमिनिज्म से जुड़े हुए हैं। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इसका करेक्ट आंसर है option D, Vandana Shiva and Susan Griffin, ये दोनों ही थिंकर्स इको फेमिनिज्म से जुड़ी हुई हैं। इको फेमिनिज्म स्टडी किस पर करता है? ये कहता है कि जैसे मानव का प्रकृति पर नियंत्रण होता है, वैसे ही पुरुषों ने महिला पर नियंत्रण किया है। इसकी मीनिंग ये है कि जैसे ह्यूमन ने नेचर पर अपना पूरा कंट्रोल स्थापित कर लिया है, सेम वैसे ही जो मेन है उन्होंने विमेंस पर पूरा कंट्रोल स्थापित किया है। In a short, eco feminism compare करता है प्रकृति को और विमेंस को। प्रकृति और नारी दोनों को ये तुलनात्मक रूप से देखता है, क्योंकि इसका मानना था कि जो दोनों में गुण हैं वो सेम होते हैं, जो क्वालिटीज नेचर में है और वही क्वालिटीज विमेंस में है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फिफ्थ क्वेश्चन है, who is called the infant of Marxism? मार्क्सवाद का शिशु किसे कहा जाता है? ए यूनियन ऑफ लिबरलिज्म, उदारवाद संघ, बी यूनियन ऑफ सोशलिज्म, समाजवाद संघ, सी लेबर यूनियनिज्म, श्रम संघवाद, या डी कैपिटल फेडरलिज्म, पूंजी संघवाद। अब आप बताइए कि मार्क्सवाद का शिशु किसे कहा जाता है? सबके द्वारा नहीं, कुछ विचारकों का मानना था कि ये एक पर्टिकुलर जो ये ग्रुप है उसे हम इन्फेंट ऑफ मार्क्सिज्म कह सकते हैं, मार्क्सवाद का शिशु हम उसे कह सकते हैं। अब आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ए बी सी डी में से देख लीजिए और बताइए कि इसका आंसर। देखिए आंसर आप लिखा करिए, सारे आंसर्स आप लिखा करिए जिस और मैच करते चलिएगा कि क्या आपका आंसर सही है। इससे ही आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो पाएगी। जब आप खुद भी थोड़ा बहुत एफर्ट अगर आप डालेंगे क्वेश्चंस के लिए, आप सॉल्व करेंगे उनको, तो आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी एग्जाम के लिए और आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, श्रम संघवाद को मार्क्सवाद का शिशु कहा जाता है। ये श्रम संघवाद था क्या? ये एक मोमेंट था, आंदोलन था।
इनको इसलिए कहा जाता है मार्क्सवाद का शिशु क्योंकि इनका भी मानना था कि ट्रेड यूनियन की मदद से समाजवाद की प्राप्ति की जा सकती है। और इन्होंने भी यही सेम जो मार्क्स ने कहा था कि राज्य एक एक्सप्लॉइटेशन डिवाइस है, उससे जो पूंजीपति वर्ग के लोग होते हैं वो जो वर्कर क्लास है उसका शोषण करते हैं। वही विचार श्रम संघवाद का भी था कि स्टेट एक एक्सप्लॉइटेशन का यंत्र है और जब तक राज्य का विनाश नहीं होगा तब तक समाजवाद की प्राप्ति संभव नहीं है। और इन्होंने कहा कि जब मान लिया हम समाजवाद प्राप्त कर लिए तब हमें ट्रेड यूनियन को राज्य की तरह काम कराने की जरूरत है, तब ट्रेड यूनियन रहेगा, राज्य नहीं रहेगा। ये श्रम संघवाद का विचार था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, which thinker is considered the father of socialism in Britain? किस विचारक को ब्रिटेन के समाजवाद का पिता माना जाता है? A Robert Dahl, B Robert Owen को, सी लिपसेट को या डी हैबरमास को। अब आप बताइए कि फादर ऑफ ब्रिटिश सोशलिज्म किसे कहा जाता है? ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए आप सारे क्वेश्चंस लास्ट तक ज़रूर लगाया करिए, सारे क्वेश्चंस न्यूली सिलेबस पर बेस्ड हैं और आपके एग्जाम में इनकी आने की प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा है, इसलिए आप सारे क्वेश्चंस लगाया करिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस इसीलिए चल रही है जिससे आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छी हो सके। अब ये क्वेश्चन आपको दिया है, अब आप इसका आंसर बताइए कि क्या होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, रॉबर्ट ओवेन को ब्रिटेन के समाजवाद का पिता माना जाता है। इनका एक एसे है a new view of society, जिसमें इन्होंने आदर्श राज्य का थॉट दिया था कि उस राज्य में दूसरों के हितों का ध्यान दिया जाएगा, सभी को स्वास्थ्य की सुविधाएँ प्राप्त होंगी और जो इंडस्ट्रीज़ है वो प्रॉफिट के लिए नहीं चलेंगी, वो चलेंगी सबकी अच्छाई के लिए, सबके भले के लिए काम होगा। और मेन इसमें यही था कि जो इंडस्ट्री है वो प्रॉफिट जनरेट करने के लिए ऑपरेट नहीं की जाएँगी। अब ये तो इनके आदर्श राज्य की कल्पना की बात थी। अब इनको ये क्यों कहा जाता है ब्रिटेन के समाजवाद का पिता? ये देखिए, ये एक ब्रिटिश एंटरप्रेन्योर थे और इनके पास एक कॉटन मिल थी।
और इनके जो विचार थे वो समाजवाद से बहुत ज़्यादा प्रेरित थे और उसी का इन्होंने अपनी जो इनकी एक्टिविटीज़ थी उसमें इन्होंने ये साबित किया कि ये समाजवादी हैं, क्योंकि इन्होंने अपनी जो इनकी इंडस्ट्री थी कॉटन मिल, उसमें इन्होंने ये साबित किया। जो वर्कर्स थे वहाँ पर काम करते थे उनके इन्होंने वर्किंग आवर कम कर दिए थे और कम घंटे में उनको ज़्यादा पैसे दिया करते थे। एक अच्छी मजदूरी वर्कर्स को प्राप्त होने लगी थी और काफ़ी ज़्यादा ये चैरिटी भी करते थे। इन्हीं सब कारणों की वजह से रॉबर्ट ओवेन को फादर ऑफ ब्रिटिश सोशलिज्म कहा जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेवेंथ क्वेश्चन है, who oppose the state controlled economy? Hindi में राज्य नियंत्रित अर्थव्यवस्था का विरोध किसने किया? ए सोशलिज्म समाजवाद ने, बी लिबर्टेरियन कंजर्वेटिज्म स्वतंत्रतावादी रूढ़िवादिता, सी फेमिनिज्म नारीवाद, डी इन्वायरमेंटलिस्ट पर्यावरणविद। अब आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। स्टेट कंट्रोल्ड इकोनॉमी के अगेंस्ट आपसे पूछ रहा है, कौन सी पर्टिकुलर वो थिंकिंग है, अप्रोच है जो स्टेट कंट्रोल इकोनॉमी का विरोध करती है। ए बी सी डी में से सही आंसर क्या है? आपने सब पढ़ा होगा, समाजवाद भी पढ़ा होगा, लिबर्टेरियन कंजर्वेटिज्म भी पढ़ा होगा, फेमिनिज्म भी और इन्वायरमेंटलिस्ट भी। जब पढ़ा होगा तभी आपको इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, लिबर्टेरियन कंजर्वेटिज्म, स्वतंत्रतावादी रूढ़िवादिता। इन ये राज्य नियंत्रित अर्थव्यवस्था का विरोध करते थे। ये बाजारवादी व्यवस्था के समर्थक थे और व्यक्ति की स्वतंत्रता की मांग करते थे कि एक इंडिविजुअल को फ्री रहना चाहिए, उसको फ्री छोड़ देना चाहिए और एक मार्केट को सेल्फ ऑपरेट करना चाहिए, उसके ऊपर राज्य का किसी तरह का कोई दबाव ना हो, कोई नियंत्रण ना हो। और साथ ही साथ इस विचारधारा के लोग कल्चर को और नेशनलिज्म को भी सपोर्ट करते थे, संस्कृति और राष्ट्रवाद के भी समर्थक थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एट्थ क्वेश्चन है, who considers freedom and equality as conflicting? स्वतंत्रता और समानता को परस्पर विरोधी कौन मानता है? A John Rawls, B F A Hick, C Dworkin, D Friedman. अब आप बताइए, इस क्वेश्चन पर मैंने पहले भी क्वेश्चन कराया है पर थोड़ा सा अलग था, पर करवाया है। अगर आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा तब आप इस क्वेश्चन का आंसर भी करेक्ट कर सकते हैं।
ए बी सी डी में से बताइए कि कौन से वो थिंकर हैं जिन्होंने स्वतंत्रता और समानता को परस्पर विरोधी माना था। देखिए इसका करेक्ट आंसर है option B, F A Hayek. इनका पूरा नाम है फ्रेडरिक ऑगस्ट वैन हेक। ये फ्रीडम और इक्वालिटी को कन्फ्लिक्ट मानते थे। आप इनकी एक बुक है जिसमें इन्होंने ये कहा है कि दोनों कन्फ्लिक्टिंग होती हैं। वो बुक का नाम है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लिबर्टी, 1960 में पब्लिश हुई थी। और उन्होंने इसी बुक में उन्होंने कहा है कि एबिलिटी और स्किल कभी भी इक्वल नहीं हो सकती, और ना कभी आप देखिए कि कभी किसी सेम पर्सन की ना इनकम बराबर हो सकती है और ना प्रॉपर्टी। हेक के भी यही विचार थे कि किसी की भी आय और जो उनकी संपत्ति है और एबिलिटी और स्किल ये कभी भी बराबर नहीं हो सकती। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, अहस्तक्षेपवाद को अदृश्य हाथ की संज्ञा किसने दिया? Who has called non, non-invisibilism an invisible hand? Robert, Adam Smith, Bentham या जे एस मिल? आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। ये आपसे पूछ रहा है कि अहस्तक्षेपवाद को अदृश्य हाथ किसने कहा था। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इसका बिल्कुल राइट आंसर है option B, Adam Smith. Adam Smith आपको पता होगा अगर आपने पढ़ा होगा इनके बारे में, इनके थॉट्स इकोनॉमी पर, तो ये भी राज्य को इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में इंटरफेयर ना करने का समर्थन करते थे। ये सपोर्ट करते थे कि स्टेट को इकोनॉमी जो वहाँ पर एक्टिविटीज़ चल रही हैं उस पर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। और एडम स्मिथ ने इसे अदृश्य हाथ कहा क्योंकि इससे सभी ह्यूमंस को फ्री कर देना, होल सोसाइटी का अच्छा होगा अगर हम सारे ह्यूमंस को फ्री कर देंगे। इसीलिए इन्होंने अदृश्य हाथ की संज्ञा अहस्तक्षेपवाद को दी थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, who first use the phrase end of ideology? विचारधारा का अंत वाक्यांश का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? A Daniel Bell, B Albert Camus, C Marx, D Antonin Tracy. अब आप बताइए एंड ऑफ आइडियोलॉजी आपसे पूछ रहा है, इस पर्टिकुलर फ्रेज का इस्तेमाल सबसे पहले किस थिंकर ने किया था?
फोर थिंकर्स मेंशन है, अब आप बताइए। आइडियोलॉजी पर भी मैंने क्वेश्चन पहले करवाए हुए हैं, तो अगर आपने क्वेश्चन लगाया होगा आइडियोलॉजी पर तब आपको ये क्वेश्चन का आंसर जरूर आएगा। यहाँ पर फ्रेज पूछ रहा है पर्टिकुलर आपसे एंड ऑफ आइडियोलॉजी पूछ रहा है कि किसने इसका प्रयोग किया था। वो क्वेश्चंस थोड़े से अलग हैं, आइडियोलॉजी पर ही बेस्ड थे, पर उन क्वेश्चंस में और इस क्वेश्चन में थोड़ा सा फर्क है। अब ए बी सी डी में से आंसर क्या होगा इसका? देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। अल्बर्ट कामू ने सबसे पहले एंड ऑफ आइडियोलॉजी वाक्यांश का प्रयोग किया था। आइडियोलॉजी वर्ड का यूज सबसे पहले किसने किया था? आइडियोलॉजी वर्ड का सबसे पहले यूज एंटोनाइन ट्रेसी ने किया था 1976 में। और डेनियल बेल की पूरी एक राइटिंग है इनकी, उसका नाम एंड ऑफ आइडियोलॉजी था। डेनियल बेल की राइटिंग है एंड ऑफ आइडियोलॉजी जो 1960 में पब्लिश हुई थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इलेवेंथ क्वेश्चन है, according to whom preserving community values and maintaining culture is the basic objective of citizenship. किसके अनुसार सामुदायिक मूल्यों को संरक्षित करना और संस्कृति को बनाए रखना ही नागरिकता का मूल उद्देश्य होता है? A T H Marshall, B Marx, C Charles Taylor, D Benjamin Heater. बताइए ये किसका स्टेटमेंट है? यहाँ पर सिटीजनशिप के ऑब्जेक्टिव की बात की गई है। चार थिंकर आपको मेंशन है, अब आप बताइए कि किसने कहा है। इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, चार्ल्स टेलर के अनुसार सामुदायिक मूल्यों को संरक्षित करना और संस्कृति को बनाए रखना ही नागरिकता का मूल उद्देश्य होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, according to whom democracy is the rule in which a large part of the country rules. किसके अनुसार लोकतंत्र ऐसा शासन है जिसमें देश का बड़ा भाग शासन करता है? A Seeley, B Rousseau, C Dicey, D James Price. Democracy chapter अगर आपने POLITICAL THEORY से पढ़ा है तब आप इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये डेमोक्रेसी पर बहुत ज़्यादा आपको अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको बहुत डीप जानने पर ये स्टेटमेंट नहीं मिलेगा, ये बिल्कुल आपको ऊपर ही मिल जाएगा ये स्टेटमेंट। बहुत फेमस स्टेटमेंट है डेमोक्रेसी के बारे में। बताइए कि अब इसका आंसर क्या होगा ए बी सी डी में से।
देखिए इसका करेक्ट आंसर है option C, A V Dicey. Albert Venn Dicey ये ब्रिटेन के थे और इन्होंने ही डेमोक्रेसी के बारे में ये स्टेटमेंट दिया है। इनकी एक बुक है the law of the constitution. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। थर्टींथ क्वेश्चन में आपको असर्शन दिया हुआ है और रीजन दिया हुआ है। आपको बताना है कि स्टेटमेंट का पर्टिकुलर रीजन सही है या फिर नहीं सही है, या स्टेटमेंट ही गलत है, रीजन सही है, या रीजन गलत है और स्टेटमेंट सही है। अब आप देखिए कि क्या कह रहा है स्टेटमेंट में। The system of democracy recognizes the equality of all people and stand where the government of common man. लोकतंत्र की प्रणाली सभी लोगों की समानता को मानती है और आम आदमी की सरकार थी। ये लोकतंत्र के बारे में विचार दिया है स्टेटमेंट में। और रीजन क्या कह रहा है, It commonly believed that government is largely controlled and managed by power elite. आमतौर पर यह माना जाता था कि सरकार काफी हद तक नियंत्रित और प्रतिबंध प्रबंधित है सत्ता कुलीन द्वारा। अब बताइए दोनों ही स्टेटमेंट लोकतंत्र पर बेस्ड हैं। ए बी सी डी में से सही आंसर क्या है आप देख लीजिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ दोनों स्टेटमेंट आप पढ़ लीजिए और अच्छे से समझिए कि क्या कह रहा है इसमें, तभी आप क्वेश्चन का आंसर करेक्ट कर सकते हैं। इसके पहले वाला भी क्वेश्चन लोकतंत्र पर ही बेस्ड था और ये भी लोकतंत्र पर ही है। और लोकतंत्र किसने नहीं पढ़ा होगा, सबको मोटा-मोटा ही पता होगा कि लोकतंत्र है क्या, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है इसकी, क्या विशेषताएं हैं इसकी। अगर आपने पढ़ा है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड। स्टेटमेंट और रीजन दोनों सही हैं, पर रीजन स्टेटमेंट को सही एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। दोनों बातें लोकतंत्र के विषय में बिल्कुल सही हैं, पर जो यहाँ पर रीजन है वो स्टेटमेंट को सही से, अ, क्लासिफाई नहीं कर पा रहा है, सही से डिफाइन नहीं कर पा रहा है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, माइकल फुकोल्ट की रचना का पूरा नाम क्या है? आपको बताना है कि what is the full name of the book written by Michel Foucault. A madness and civilization है, या फिर madness and civilization a history of modern world in current age, या madness and civilization a history of insanity in the age of reason, या फिर है madness and civilization a history of insanity in a different world. अभी अगर यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि माइकल फुकोल्ट की रचना कौन सा है, तब आप बहुत आसानी से बता सकते हैं कि मैडनेस एंड सिविलाइजेशन है। लेकिन यहाँ पर तो इस बुक का पूरा नाम आपसे पूछ रहा है। अब सिर्फ आपको पूरा पूरा नाम भी पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ ऐसा नहीं कि आप केवल एक नाम बुक का पढ़ लिए और आगे का आपको पता ही नहीं है, बस आगे का पता है कि हाँ ये नाम है, ऐसा नहीं है। अब क्वेश्चन थोड़ा चेंज होके आ रहे हैं, थोड़ा मॉडर्नाइज होकर आ रहे हैं, पहले के जैसे क्वेश्चन आते थे उससे बहुत अलग आ रहे हैं, इसलिए आपको अपनी तैयारी भी थोड़ा अलग करनी पड़ेगी, तब आपका पेपर पास होगा। आप क्वेश्चन देखिए इस तरह भी बन रहा है कि पर्टिकुलर बुक है और उसका आपको पूरा नाम बताना है। अब आप बताइए, क्या आपने इसके पहले मैडनेस एंड सिविलाइजेशन का पूरा नाम जानने की कोशिश की है? अगर सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है तब आप क्या करेंगे? इसलिए जो भी आप बुक्स पढ़िए उसका पूरा नाम भी एक बार ज़रूर पढ़ा करिए, एटलीस्ट आपके थोड़ा माइंड में रहेगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर है option C, madness and civilization a history of insanity in the age of reason. ये माइकल फुकोल्ट की बुक का पूरा नाम है। 1961 में पब्लिश हुई थी फ्रेंच लैंग्वेज में, क्योंकि माइकल फुकोल्ट एक फ्रेंच फिलोसोफर थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, whose statement is the one who control the means of production governs. जिसका नियंत्रण उत्पादन के साधनों पर होगा वही शासन करता है, यह किसका कथन है? A Marx, B Gramsci, C Kate Millett, D Rolf Miliband. अब आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा? क्या मार्क्स का है या ग्रामसी का है या फिर केट मिलेट का या रॉल्फ मिलीबैंड का? The one who controls the means of production governs. देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। यह स्टेटमेंट कार्ल मार्क्स का है। मीन्स ऑफ प्रोडक्शन पर मोस्टली बात तो कार्ल मार्क्स ने ही की थी। मार्क्सिस्ट जो पूरी विचारधारा थी वो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को लेकर ही, उसी पर आधारित ही है। तो इन्होंने ही ये कहा है कि जिसका नियंत्रण उत्पादन के साधनों पर होगा वही शासन करता है। ये यहाँ पर एक तरह से देखिए तो पावर डिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, शक्ति को परिभाषित कर रहे हैं कि शक्ति आर्थिक है और जिसके पास शक्ति है वही प्रोडक्शन कंट्रोल करेगा। यहाँ पर मार्क्स के कहने का अर्थ सिर्फ इतना है कि जो शक्ति है वह आर्थिक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, all individuals should have the same right to receive primary goods which thinker advocated. सभी व्यक्तियों को प्राथमिक वस्तुओं को प्राप्त करने का समान अधिकार मिलना चाहिए की वकालत किस विचारक ने की? A Nozick, B John Rawls, C Laski, D Green.
प्राइमरी गुड्स के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, आपको बताना है कि किस थिंकर ने प्राइमरी गुड्स के बारे में कहा कि ये सभी व्यक्तियों के पास होने के लिए सबको समान अधिकार होना चाहिए कि ये वस्तुएं उनके पास हों। अब बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं और सिलेबस पर बेस है और आपके एग्जाम में आ भी सकते हैं, तब आप इन क्वेश्चंस को क्यों नहीं लगाते? आप क्वेश्चंस को लगाया करिए, जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन लगाएंगे एग्जाम के लिए आपकी तैयारी उतनी अच्छी हो जाएगी। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। जॉन रॉल्स ने कहा कि सभी व्यक्तियों को प्राथमिक वस्तुएं प्राप्त करने का एक बराबर अधिकार होना चाहिए। यहाँ पर जॉन रॉल्स प्राइमरी गुड्स में क्या-क्या चीज़ रखते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। सिर्फ क्वेश्चन का आंसर जान जाने से आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, जब तब समझ में आएगी जब आप सोचेंगे कि ये है क्या। एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं आपको पता है। इसलिए अगर आप कुछ कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो उसमें अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तब आप उसके बारे में भी जाकर जरूर पढ़िए। अब यहाँ पर प्राइमरी गुड्स है, लेकिन जॉन रॉल्स के अकॉर्डिंग प्राइमरी गुड्स में उन्होंने क्या-क्या चीज़ें रखी ये ज़रूरी है। जॉन रॉल्स ने प्राइमरी गुड्स यानी बेसिक नीड्स जो हर इंसान के पास होनी चाहिए, इसमें इन्होंने rights, liberty, income, intelligence, health, wealth, self respect, अधिकार, स्वतंत्रता, आय, बुद्धिमत्ता, वेल्थ को और आत्मसम्मान को और स्वास्थ्य को इन्होंने प्राथमिक वस्तु में रखा था। ये इनकी एक बुक है जो आप जानते हैं, अ थियरी ऑफ जस्टिस, आपको पता होगी, 1970 में पब्लिश हुई थी। इसी बुक में जॉन रॉल्स ने ये स्टेटमेंट लिखी थी कि प्राइमरी गुड्स सबके पास होने चाहिए क्योंकि ये हर इंसान की बेसिक नीड्स हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, when was F A Hayek book law legislation and liberty published? F A Hayek की पुस्तक लॉ लेजिस्लेशन एंड लिबर्टी कब प्रकाशित हुई? 1921 में, 1950 में, 1970 में या 1973 में? 1921 है, 50, 70 या 73? Law legislation and liberty F A Hayek की बुक है, सबको पता होगा। अब यहाँ आपसे ईयर पूछ रहा है, कभी-कभी तो एग्जाम में वही आता है जो हमें पता नहीं होता, मोस्टली प्रोबेबिलिटी होती है, पर जब आप ऐसे क्वेश्चन लगाएंगे तब आपको वहां पर सब कुछ आएगा और आप एग्जाम पास भी करके आएंगे। एग्जाम होता ही है कि उससे कोई पास करे, वो फेल होने के लिए आपका पेपर नहीं कराया जाता, पेपर कंडक्ट कराने का मकसद ही होता है कि आप पास हो।
इसलिए अपनी तैयारी आप इतनी मजबूती से करिए कि आपका अगर ये फर्स्ट अटेम्प्ट है नेट JRF का, या सेकेंड है, या थर्ड या फोर्थ, जो भी है, आप उसमें अपना बेस्ट दे करके आइए। बाद में आप रिग्रेट मत होइए कि नहीं मैंने ये पार्ट छोड़ दिया था या ये मैंने नहीं पढ़ा, अगर मैं पढ़ लिया होता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, तो मैं पास कर लेता, कट ऑफ तो पार हो गई होती। इसीलिए जब आप पढ़िए तो बिल्कुल अच्छे से पढ़िए, और एक टॉपिक अगर पढ़ रहे हैं तो उस टॉपिक के बारे में सब कुछ पढ़िए, पूरा कवर करिए, और उसमें से क्या क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं और क्या आ सकते हैं ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब बताइए कि इस बुक का पब्लिशिंग ईयर क्या है, ए बी सी डी में से। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। 1973 में law legislation and liberty F A Hague की बुक पब्लिश हुई थी। ये 3 वॉल्यूम्स में पब्लिश हुई थी। 3 वॉल्यूम्स में अलग अलग नेम से। सबसे पहले वॉल्यूम फर्स्ट आया रूल्स एंड ऑर्डर 1973 में ही, फिर है मिराज ऑफ सोशल जस्टिस 1976 में, और थर्ड वॉल्यूम था the political order of a free people जो पब्लिश हुआ 1979 में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एटीन्थ क्वेश्चन में देखिए ऑथर और बुक्स आ गया। ऑथर है और बुक है, आपको इनको मैच कराना है कि कौन से ऑथर की कौन सी बुक है। अर्नेस्ट बार्कर है, चार्ल्स मेरियम है, मैक्स वेबर है, हैरोल्ड लास्की हैं। और सारी आप बुक देख लीजिए, पॉलिटिकली रिलेटेड सारी बुक हैं। Politics and psychology, principle of social and political theory, politics as a vocation, liberty in the modern state. अब इनको आप मैच कराइए कि कौन से ऑथर की कौन सी बुक है। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ देख लीजिए ऑप्शन और इसका आंसर बताइए कि क्या होगा। एक एक करके अगर आप मैच कराएँगे और ऑप्शन दे करके अगर करेंगे तो बहुत आसान हो जाता है मैच द फॉलोइंग करना। कभी कभार आता है कि बहुत क्रिटिकल हो जाता है, तो इसलिए एग्जैक्ट ऑथर और बुक्स भी अगर आप लर्न कर लेते हैं तब आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि ये तो नाम बुक का तो कोई बदलेगा नहीं ना, उसकी ईयर ऑफ पब्लिशिंग कभी बदलेगी। इसलिए ऑथर और बुक्स अच्छे से पढ़िए। देखिए सबसे पहले हम अर्नेस्ट बार्कर देखते हैं। इनकी कौन सी बुक है? इनकी बुक है principle of social and political theory. फिर है चार्ल्स मेरियम, चार्ल्स मेरियम की बुक है पॉलिटिक्स एंड साइकोलॉजी। फिर है मैक्स वेबर, मैक्स वेबर की कौन सी बुक है? Politics as a vocation. Last Harold Laski, और इनकी ये बुक सबको पता होगा, liberty in the modern state.
Harold Laski की ये बुक है। ईयर देख लीजिए, principle of social and political theory जो अर्नेस्ट बार्कर की है 1951 में पब्लिश हुई थी। मैक्स वेबर की पॉलिटिक्स एज अ वोकेशन 1919 में पब्लिश हुई थी और हैरोल्ड लास्की की liberty in the modern state 1930 में पब्लिश हुई थी। अब इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए का सेकंड है, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड दोनों ऑप्शन में दिया हुआ है, ए का सेकंड है, बी का फर्स्ट है, बी का फर्स्ट थर्ड में है और सी का थर्ड और डी का फोर्थ, यानी कि जिसने भी थर्ड ऑप्शन करेक्ट किया होगा उसका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। अर्नेस्ट बार्कर की principle of social and political theory, Charles Merriam की politics and psychology, Max Weber की पॉलिटिक्स एज अ वोकेशन और हैरोल्ड लास्की की liberty in the modern state. Correct. देखिए आज क्वेश्चंस इतने ही थे। अगर आपको क्वेश्चन सीरीज अच्छी लग रही है तो लाइक करिएगा और अपना स्कोर आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस करेक्ट किए। और अगर आपको कोई डाउट है तब भी आप कमेंट में ज़रूर मेंशन करिए और इस वीडियो को अपने उन सारे फ्रेंड्स शेयर करिए जो UGC NET political science की तैयारी कर रहे हैं। इसके पहले अगर आपने political theory, public administration, international relations, Indian constitution, western political thought, Indian political thought के प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं, जा करके चैनल की प्लेलिस्ट में आप सारे क्वेश्चंस देखिए, लगाइए। जितने ज़्यादा क्वेश्चन आप लगाएंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, इसलिए आप क्वेश्चंस ज़रूर लगाया करिए। बहुत सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं चैनल की प्लेलिस्ट में, कितनी सारी सीरीजेस हैं, हर यूनिट से, हर यूनिट से क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी मोस्ट यूनिट से क्वेश्चन अवेलेबल हैं। तो अगर आपने उन क्वेश्चंस को नहीं लगाया है, आप ज़रूर जाकर के सारे क्वेश्चंस लगाइए, क्वेश्चन लगाइए, अपना स्कोर कमेंट करिए, आप देखिए कि आपको कितना क्वेश्चन आ रहा है। इससे अच्छा कलेक्शन अगर आपको प्रोबेबिलिटी है कि आपको कहीं मिले, इसलिए आप ज़रूर ज़रूर क्वेश्चन लगाया करिए। आपका एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है, इसलिए मोस्टली क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करिए कि आपने जो भी थियरी पार्ट पढ़ा, जो भी पढ़ा, क्या आप उसमें से क्वेश्चन कर पा रहे हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for all the daily political science video updates. बगल में बेल आइकन है, आप उसे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियो की लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन है वो ईजिली अवेलेबल हो जाएगी। Thank you.